यूपी और उत्तराखंड में जहरीली शराब का कहर, अब तक सैंतीस लोगों की मौत। देश के तीन राज्यों में एक बार फिर से जहरीली शराब ने कहर बरपाया है। वहीं बिहार, यूपी और उत्तराखंड में दो दर्जन से भी ज्यादा लोगों की जहरीली शराब पीने से मौत हो गई है, जिसकी वजह से हाहाकार मच गया है। वहीं यूपी सरकार ने इस मामले में जांच के आदेश दिए हैं, तो बिहार और उत्तराखंड सरकार भी कार्रवाई कर रही है। अभी तक कुल सैंतीस लोगों की मौत हो चुकी है। वहीं मृतकों में उत्तराखंड के तेरह, सहारनपुर में देवबंद के सोलह और कुशीनगर के आठ लोग शामिल है। वहीं हम आपको बता दें, सबसे पहले बात करें यूपी की, तो सहारनपुर जिले के देवबंद इलाके में कच्ची शराब पीने से 16 लोग मौत के मुंह में समा गए। वहीं जबकि 10 लोगों की हालत गंभीर बताई जा रही है। सभी को उपचार के लिए जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है। इस घटना से जिला प्रशासन में हड़कंप मचा हुआ है। वहीं मुख्यमंत्री की तरफ से मृतकों के परिवार वालों को दो लाख रुपए व इलाज करवा रहे प्रभावित लोगों के परिवार वालों को पचास हजार रुपए की मदद राशि का ऐलान किया गया है। साथ ही साथ पुलिस प्रशासन व, व आबकारी विभाग को अवैध शराब के खिलाफ लगातार पंद्रह दिनों तक संयुक्त अभियान चलाने के आदेश दिए गए हैं। इसके अलावा उत्तर प्रदेश के ही कुशीनगर में जहरीली शराब की वजह से दो दिन पहले ही आठ लोगों की मौत हो चुकी है। इस मामले में सूबे की योगी सरकार ने जांच के आदेश दिए हैं। साथ ही साथ एक आबकारी अधिकारी और चार पुलिसकर्मियों को सस्पेंड कर दिया गया है। इस घटना के बाद जिले के अधिकारी सतर्क हो गए हैं। वहीं इसी तरह से उत्तराखंड के रुड़की में जहरीली शराब पीने से तेरह लोगों की मौत हो चुकी है, जिसकी वजह से कई गांवों में मातम पसरा हुआ है। कुल मिलाकर पूरे राज्य में कच्ची शराब ने दो दर्जन लोगों की जान ले ली है। वहीं मामला संज्ञान में आने के बाद उत्तराखंड सरकार ने आबकारी विभाग के तेरह अधिकारियों और कर्मचारियों को निलंबित कर दिया है। साथ ही साथ रुड़की क्षेत्र झबरेड़ा पुलिस थाने के प्रभारी प्रदीप मिश्रा समेत चार पुलिसकर्मियों को भी सस्पेंड कर दिया गया है। वहीं उधर बिहार से भी ऐसी खबरें आ रही हैं, जहां कच्ची शराब ने कहर बरपाया है।